हेलो क्रिकेट लवर्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो साउथ अफ्रीका वर्सेस आयरलैंड के बीच तीसरा टी ट्वेंटी होने वाला है आज। तो साउथ अफ्रीका का डोमिनेंस दिखा है यहाँ पे दोनों टी ट्वेंटी में। तो साउथ अफ्रीका चाहेगा यहाँ पे कुछ बड़े बदलाव करना, और क्या Pitch report रहने वाली है, क्या Weather forecast रहने वाला है और कहाँ मैच होने वाला है, ये सबसे बड़ी बात है। तो उसके ऊपर हम बात करने की कोशिश करेंगे। तो मैच कहाँ हो रहा है? मैच हो रहा है आपका बेलफास्ट में, जो कि सिविल सर्विस क्रिकेट क्लब में खेला जाएगा ये मैच। तो वेदर का अनुमान लगाया जाए तो वेदर बहुत सही है, परंतु अगर पिच की बात करें तो पिच जो सपोर्ट कर रही है वो कहीं ना कहीं बॉलर्स को कर रही है, परंतु यहाँ पे बैट्समैन को अपना कुछ पोटेंशियल दिखाना पड़ेगा और पिच जो है वो स्लो होती जाएगी। जैसे कि आप देख रहे हो कि जो भी टीम दूसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने आ रही है उसको कहीं ना कहीं डिसएडवांटेज हो रहा है। तो टॉस फैक्टर भी बहुत बड़ा यहाँ यहाँ रहने वाला है और सनी वेदर होने वाला है, बस हल्के फुल्के बादल से आ सकते हैं, क्लाउडी से, और पूरा दिन साफ रह सकता है। और बात कर ले दोनों ही टीमें क्या Playing 11 उतारने वाली हैं और किसकी Playing 11 बेहतर है ये आपको बताऊं, क्योंकि साउथ अफ्रीका टीम जानती है कि वीक टीम के खिलाफ वो अपनी स्ट्रॉन्ग 11 को ना खिलाकर वीक अपने जो बैकस्टर या फिर यंगस्टर्स हैं उनको खिलाने का मौका ज़रूर देंगे, क्योंकि यूएई की भी तैयारी करनी है उनको। यूएई का जो वर्ल्ड कप आ रहा है टी ट्वेंटी का, उसमें भी अपना जो पोटेंशियल है वो दिखा सकते हैं। तो भाई सबसे साउथ अफ्रीका की Playing 11 में बात करते हैं सबसे पहले। तो साउथ अफ्रीका की तरफ से जो कप्तान है टेम्बा बेवुमा, भाई कप्तानी तो अच्छी कर रहे हैं, परंतु जब बात करें इनकी बल्लेबाजी की तो उसमें कहीं ना कहीं सवाल उठने शुरू हो चुके हैं, तो इनको अपनी बल्लेबाजी पर ध्यान देना होगा। उनके साथ नजर आएंगे Quinton de Kock, Quinton de Kock के बाद Janneman Malan, Aiden Markram, Rassie van der Dussen और उसके बाद या फिर रीजा हेंड्रिक्स को मौका मिल सकता है। क्यों? क्योंकि मैंने जैसे कि आपको कहा कि यंगस्टर्स को मौका देंगे। उसके बाद David Miller, Wiaan Mulder, John Fortuin और ब्योर्दन हेंड्रिक्स या फिर लिजार्ड विलियम्स। तो भाई स्पिनर्स को मौका देना चाहिए इनको, क्योंकि जानते हो कि स्पिनर्स फैक्टर बहुत ज़्यादा होने वाला है इस मैच में भी, और जिस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए भी स्पिनर्स बहुत ही अहम रोल करने वाले हैं। उसके बाद अगर बात कर ली जाए तो लुंगी नेगिडी और तबरेज़ शम्सी आपके खेलने वाले हैं। तो अब बात करते हैं आयरलैंड की Playing 11। तो इनके जो पॉल स्टर्लिंग और केविन ओब्रायन ओपनिंग कर रहे हैं, परंतु ओपनिंग इतनी अच्छी नहीं दे पा रहे हैं। और एंड्री बेलबेरन कप्तान है, George Dockrell, Harry Tector, Simi Singh. तो भाई इन्होंने ओडीआई में बहुत कमाल दिखाया, परंतु टी ट्वेंटी में भी इनसे उम्मीदें रहेंगी कि टी ट्वेंटी में भी कुछ बड़ा करके दिखाएं। और Shane Gutke, Mark Adair, Craig Young, Joshua Little, Craig Young, Benjamin White, William McClintock, Neil Rock. तो भाई ये है आपकी आयरलैंड की टीम। तो भाई जैसा कि बताएं कि कई टीमों में ऐसा होता है कि नाम बड़े होते हैं परंतु दर्शन छोटे होते हैं, तो यहाँ पर आयरलैंड को कुछ अलग तो दिखाना पड़ेगा, क्योंकि उनको ज़्यादा ही लीनेंट ले गई है साउथ अफ्रीका। पहला मैच तो साउथ अफ्रीका जीत गई, परंतु आयरलैंड से उम्मीदें हैं क्योंकि उनके अंदर वो पोटेंशियल है, बड़ी से बड़ी टीम उन्होंने हरा रखी है, परंतु दो मैच जीतना कोई छोटी बात नहीं है। तो देखेंगे कि आयरलैंड कुछ बड़ा सेटबैक देगी साउथ अफ्रीका को। अगर आयरलैंड की पहले बल्लेबाजी आएगी तो मैच को देखना और दिलचस्प हो जाएगा कि साउथ अफ्रीका कैसे बल्लेबाजी करती है। तो I hope जो मैंने आपको इस video में बताया है आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में क्रिकेट से जुड़ी अपडेट के साथ।